हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल HP success classes में। दोस्तों मैं Himansh cleared IBPS clerk exam and selected in Bank of India. दोस्तों LAST MINUTE TIPS होने जा रहा है ibpsclerkpre के लिए, तो जिनका कल ibpsclerk का एग्जाम है वो ये वीडियो पूरी देख के जाना। प्लस इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कुछ टिप्स बताऊंगा जो ध्यान में रखने होते हैं एग्जाम से पहले, और एग्जाम में क्या-क्या लेना लेके जाना है आपको साथ में, वो भी मैं बताऊंगा। तो वीडियो पूरी ज़रूर देखना। अगर चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, और बेल आइकन को दबाना, ठीक है। तो अब बात करते हैं अपन, कल ibpsclerk का एग्ज़ाम है दोस्तों बारह, बारह तारीख को, फिर अठारह और उन्नीस को भी है, ठीक है। तो अब क्या करना है, एग्ज़ाम देने जा रहे हो आप तो अब रिलैक्स रहना है सबसे पहले। प्लस आपको पेपर बहुत रिलैक्स होकर अटैम्प्ट करना है, अपनी स्ट्रेटजी चेंज नहीं करनी है। जिस तरीके से आप पेपर मॉक में अटैम्प्ट कर रहे हो उसी तरीके से अटैम्प्ट करना, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपका कोई एक सेक्शन ख़राब हो रहा है एग्ज़ाम में, ठीक है, तो आपको दूसरे सेक्शन पे उसका इफेक्ट नहीं होने देना है, ठीक है। जैसे किसी की इंग्लिश ख़राब हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हो गई ना, तो अब आप पूरा जोर लगो क्वांट और रीजनिंग पे। वहाँ पेपर पे क्या होता है, हाथ पैर फूलने लग जाते हैं, तो ज़्यादा सोचना नहीं है अभी, ठीक है। और बोल अपने आप को ऐसा रखना है कि हाँ मैं अच्छा कर लूँगा, ठीक है। इंग्लिश अगर ख़राब हो गई है किसी की तो क्वांट रीजनिंग पे थोड़ा जोर लगाना आप, और हिम्मत मत हारना, लड़ना पेपर में, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने कॉन्सेप्ट तो सीख लिए अभी तक, बस अब क्या है आप लोगों का साठ मिनट के अंदर आपको परफॉर्मेंस देनी है प्रेशर में, तो वो कैसे देते हो आप, वो आपके ऊपर है। अच्छे से आप परफॉर्मेंस देना, ठीक है। प्लस अब आप पढ़ाई वढ़ाई मत करो, रिलैक्स हो जाओ, आराम से सो जाओ। बस इतना सा एक बार नोट कर लो आप कि आप कैसे अटेम्प्ट करने वाले हो आपके पूरे पेपर को, उसको एक बार एक चार्ट से देख लो आप कि कैसे कैसे अटेम्प्ट करोगे। अगर कहीं फंस गए तो कैसे, सारी सिचुएशन को एक बार एक वाइट पेपर पे नोट कर लो। मैं यही करता था एग्जाम से पहले, कुछ भी नहीं करता था, बस वाइट पेपर लेता था। पहले इंग्लिश का मन से सीनेरियो बनाता था कि ऐसा होगा, अगर यहाँ फंस गया तो ये करूँगा। फिर क्वांट का बनाता था, क्वांट में अगर यहाँ फंस गया तो फिर मैं ये करूँगा। तो ये सब आप बना लो, एक बार लिख लो, थोड़ा आप रिलैक्स फील करोगे। फिर पूरी नींद लेना आराम से, जल्दी सोना, और सुबह थोड़ा सा मेडिटेशन करके जाना, और एग्ज़ाम सेंटर पे थोड़ा जल्दी पहुंचना, ठीक है। क्योंकि बहुत बार अपन बिल्कुल टाइम पे पहुंचते हैं तो उससे हाइपर हो जाते हैं, तो उससे भी थोड़ा पेपर ख़राब हो जाता है, इसलिए आप तीस मिनट पहले पहुंचना आराम से। और सुबह थोड़ा सा आप मेडिटेशन योगा ये करके जाना, ठीक है। और क्या क्या लेके जाना है, एक फ़ोटो लेके जाना, दो फ़ोटो लेके जाना, एक फ़ोटो चिपकानी है एक साथ में, आधार कार्ड की photo copy plus admit card को संभाल के रखना। और अभी तक आपके जितने भी मॉक में मार्क्स आ रहे हैं उनको छोड़ देना पीछे, ठीक, क्या पता कल आपका दिन हो, मॉक्स में भले आपके कम मार्क्स आ रहे हो, आपका दिन हो, आपसे सारी पजलें बन जाए, क्वांट भी अच्छी हो जाए, पेपर अच्छा हो जाए आपका। तो रिलैक्स होके जाना, पॉजिटिव होके जाना कि हाँ मेरा अच्छा होगा, कॉन्फिडेंस लेके जाना, ठीक है। और ज़्यादा सोचो मत, अब रिलैक्स हो जाओ और कोई जल्दी सो जाना थोड़ी देर, है ना, आराम से घर वालों से बात करो, ठीक है। Good luck, have a nice day, अच्छे से एग्ज़ाम देना। और कल जिनका फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम है वो कमेंट करके बताना कि उनका कल फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम है। ओके, गुड लक। और कल मैं सारे शिफ्टों के रिव्यू दूंगा आप लोगों को, जैसे एग्ज़ाम होता है फटाफट मैं रिव्यू डाल दूंगा दो तीन मिनट का कि कैसा पेपर आया है, डिफ़िकल्टी लेवल क्या है। और फिर शाम को मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बताऊंगा कि कितने गुड अटैम्प्ट है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ तो मैं बाद में बताऊंगा, पहले गुड अटैम्प्ट के बारे में बात कर लेंगे अपन। और जल्दी मंडे को आप लोगों के लिए जीए की वीडियो आएगी कि जीए कैसे प्रिपेयर करना है मेंस के लिए। मेरी पूरे सारे सोर्स बताऊंगा, मेरी पूरी जीए की चेकलिस्ट बताऊंगा मैं आप लोगों को। ओके, तो अपडेट रहना चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इसलिए बेल आइकन को दबा लो। Good luck, have a nice day.